गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं आज आपको क्लास सिक्स की third language part six Everest के साथ मेरी भेंट पढ़ाने जा रही हूँ। ये हमारा सिक्स लेसन है और ये जो है ये एक आत्मकथा है। आत्मकथा बोलने का अर्थ होता है जो खुद मतलब किसी के ऊपर लिखा गया हो। ये जो है वैजंत बचेंद्री पाल की आत्मकथा है जो कि एवरेस्ट में चढ़ी थी। तो उन्होंने अपना जो अनुभव जो है यहाँ पर प्रस्तुत किया है कि किस तरह से उन्होंने तक, तकलीफ़ और कठिनाई का पालन कर वो एवरेस्ट की चोटी पर पहुँची। तो इस तरह से उन्होंने ये अपनी आत्मकथा जो है उन्होंने बताई है। मैं तो आपको पूरी पाठ को पढ़ के नहीं बता सकती, इसलिए मैं संक्षिप्त में कुछ बता दे रही हूँ, क्योंकि वो एक महिला थी और वे एवरेस्ट की चोटी पर पहुँची थी। उन्होंने बहुत मेहनत किया, बहुत संघर्ष किया, उसके बाद ही वो चोटी पर पहुँच सकी। उनके साथ बहुत लोग, उन्होंने, वो अकेली नहीं थी, उनके साथ बहुत से उनके मित्र थे। उनके साथ वे कठिन संघर्ष करके उस पहाड़ पर जो है एवरेस्ट की चोटी जो है वहाँ पर वो चढ़ी थी। वो चढ़ी कब गई, चढ़ी कब थी? तेईस मई नाइनटीन एटी फोर के दिन दोपहर के एक बजे, है ना, वो एवरेस्ट की चोटी पर पहुँच गई थी। और वो उन्होंने अपनी पूरा समय कहाँ कहाँ वो वहाँ पर उन्होंने क्या क्या देखा, ये सारी घटना ये जो है इस कहानी के माध्यम से उन्होंने बताया है। तो मैं आपको ये कहानी तो संक्षिप्त में ऐसे बता दी हूँ और इसके अलावा आप इसको पढ़ लीजिएगा और मैं आपको प्रश्न उत्तर लिखा दे रही हूँ, क्योंकि आपके पास किताब नहीं है मैं जानती हूँ, इसलिए मैं आपको प्रश्न उत्तर शब्दार्थ जो है अच्छे से दिखा दे रही हूँ, आप इसको याद कर लीजिएगा। सबसे पहला है यहाँ पर देखिए शिखर, पहाड़ की चोटी, ये शब्दार्थ है ना। आरोह आरोहण, ऊपर चढ़ना, है ना। कर्म कर्मकंठता, काम करने की शक्ति, आनंदित, प्रसन्न, स्थिर, बिना हिले डुले। फिर श्रेष्ठता, उत्तम, उत्तमता, प्रतिष्ठा, सम्मानित, प्रदान, देना, घोषणा, ऐलान, आकर्षण, शिक्षा, सिंचा। तो ये जो है आपका जो है ये वर्ड मीनिंग है, आपको ये लर्न करना है, आप कॉपी में लिख कर लर्न कर लीजिएगा। मैं पार्ट से ज़्यादा आपको क्वेश्चन आंसर पर ध्यान दूंगी और वर्ड मीनिंग में, क्योंकि आपको ये लर्न करना है, आपको किताब उपलब्ध नहीं है, इसलिए मैं आपको ये बता इसमें और आपको कुछ करना नहीं है। प्रश्न उत्तर सिर्फ तीन ही है, वो मैं लिख दी हूँ, मैं आपको पढ़ के सुना दे रही हूँ, आप उसको लिख लीजिएगा कॉपी में। पहला है बचेंद्री एवरेस्ट की चोटी पर कब और किस समय पहुंची। तो मैंने अभी बताया था ना, तो यहाँ पर देखिए वैजयंती जो है, वैजयंती एवरेस्ट की चोटी पर 23 मई 1984 के दिन दोपहर के एक बजकर सात मिनट में एवरेस्ट की चोटी पर पहुँची। ठीक है, ये हो गया आपका फर्स्ट आंसर। सेकंड हो गया, सागर माथा के ताज पर पहुंचकर वैजयंती ने क्या किया? जब वो एवरेस्ट पर पहुँची तो सागर माथा तो पार किया होगा, तो वहाँ पर पहुंचकर उन्होंने क्या किया? तो ये है, सागर माथा के ताज पर पहुंचकर वैजयंती ने सबसे पहले अपने घुटनों के बल बैठी, बर्फ पर अपना माथा टेक कर सागरमती के ताज का चुम्बन लिया। बिना उठे अपने थैले से हनुमान चालीसा और दुर्गा माँ का चित्र निकाल और उन्हें अपने साथ लाए। लाल कपड़े में लपेट, लपेटा और छोटी सी पूजा छो, छोटी सी पूजा करके उनको बर्फ़ में दबा दिया। तो ये जो है उन्होंने सागरमती जो है वहाँ पर जब वो पहुँचे तो सबसे पहले उन्होंने घुटने के बल वहाँ झुके, उनको उस धरती को चूमा। उसके बाद उन्होंने हनुमान चालीसा और माँ दुर्गा की पूजा की छोटी सी और लाल कपड़े में उसको वहीं पर दफना दिया। तो ये चीज़ जो है सागरमती में उन्होंने क्या किया वही चीज़ को यहाँ पर बताया गया है। उसके बाद है लास्ट क्वेश्चन जो है, पर्वत पर्व पर्वतारोहण के श्रेष्ठता के लिए बजेंद्री पाल को कौन कौन से पुरस्कार मिले? बोलने का मतलब उनको पर्वत, पर्वतारोहण के लिए उनको कौन कौन सा पुरस्कार मिले? उनको तो बहुत सारे पुरस्कार मिले हैं, फिर भी मैं लिख दे रही हूँ। पर्व, पर्वतारोहण श्रेष्ठता के लिए उन्हें वैजयंती बाला को स्वर्ण पदक, पद्म पद्म, पद्मश्री, प्रतिष्ठित अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। बोलने का मतलब यहाँ पर उनको अर्जुन पुरस्कार मिला, स्वर्ण पदक मिला, है ना, स्वर्ण पदक जो होता है वो उनको मिला, अर्जुन पुरस्कार मिला, है ना, ये इस सबसे उनको सम्मानित किया। मैं एक बार बुक में भी आपको पैराग्राफ दिखा दे रही हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। नीचे में लास्ट पैराग्राफ देखिए, ये इसी में ही उनकी जितनी भी उनको पुरस्कार मिला है वो बताया गया है। मैं आपको पूरा पार्ट पढ़ाने से बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं आपको खाली क्वेश्चन आंसर और ये आपको बता दे रही हूँ। उसके बाद आपके यहाँ पीछे में बहुत सारे छोटे-छोटे प्रश्न हैं जो कि हम लोग स्कूल विद्यालय खुलने पर करेंगे। धन्यवाद।